हेलो स्टूडेंट, कैसे हो? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, बेहतर होंगे। k2 science पर में सभी शेयर होने का तहे दिल से स्वागत। आज हम बात करेंगे चतुर्भुज, जो कि एग्जाम में क्या है, जो हम आज जिस जिस टॉपिक के बारे में जो चतुर्भुज पढ़ने जा रहे हैं दोस्तों, उसमें क्या क्वेश्चन आते हैं तो हम कंफ्यूज ये होते हैं कि कौन सा फॉर्मूला कहाँ चिपकाना होता है, क्योंकि हम हम फॉर्मूले हर स्टूडेंट के याद होता है, लेकिन वो एक दूसरे में अंतर नहीं कर पाता है। जिस प्रकार से हम जानेंगे, जैसे चतुर्भुज होते हैं, एक तो सम चतुर्भुज, सम चतुर्भुज, चतुर्भुज, एक होता समलंब, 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 एक होता समांतर, एक होता समांतर चतुर्भुज, चतुर्भुज। ये पहला नंबर, ये दूसरा नंबर दोस्तों, ये तीसरा नंबर। क्वेश्चन एक पक्का जरूर आता है। अगर आर, अगर student R R B group D की तैयारी करता है तो इससे क्वेश्चन ज़्यादा संभावना बनते हैं। ये एम टी आर में लिखाए जाते हैं जब आपको क्षेत्रमिति पढ़ाई जाती है तब। अब क्या जैसे समचतुर्भुज हम पढ़ते हैं, समचतुर्भुज दोस्तों, तो इसकी आकृति क्या होती है? पतंगाकार। जैसे पतंग होता है उसके आकार, संक्रांत को पतंग उड़ा देना उसके आकार की। अब जो समांतर चतुर्भुज होता है, इसमें क्या समचतुर्भुज में, इसमें चारों भुजाएं समान होती हैं, चारों भुजाएं समान होती है। ठीक है दोस्तों, इसमें चारों भुजाएं समान होती हैं, पहले ये कंडीशन थी। लेकिन कि समलंब क्या होता है, इसमें आमने सामने की भुजाएं क्या होती है, आमने आमने सामने, आमने सामने की भुजा, भुजाएं, आमने सामने की भुजाएं क्या होती है, समांतर, समांतर, समांतर होती है। इसमें क्या होता है, आमने सामने की भुजाएं समांतर होती है, यानी भुजाओं का एक जोड़ा समांतर तथा एक जोड़ा असमांतर, है ना। समलंब में ऐसे लिख लो, एक जोड़ा, एक जोड़ा, जोड़ा समांतर, क्या समांतर, समांतर। ठीक है दोस्तों, और दूसरा जोड़ा, दूसरा जोड़ा असमांतर, असमांतर, लिख लेना असमांतर।
अब क्या इसमें क्या भुजाएं समांतर, ये दो याद रखो, तीसरा ऑटोमेटिक हो जाएगा। ये क्या है, इसमें सभी भुजाएं समान है, तो ये, ये क्या समांतर यानी आयत होता है ना, आयत। अब मान लो ये आयत है, आयत के आमने सामने की भुजाएं समान होती है, लेकिन मान लो ये आयताकार, मान लो कोई ये टेबल है, इसको थोड़ा सा धक्का लगा देते हैं, धक्का लगा देते हैं, तब ये टेबल इस आकार, ये आकार ग्रहण कर लेती है, ऐसा ऐसा। अब ये क्या होगा, ये, ये होगा समांतर चतुर्भुज। क्या होगा दोस्तों, समांतर चतुर्भुज। अब क्या है, ए बी सी डी। अब इसमें समलंब चतुर्भुज में आप क्या पढ़ोगे, यानी एक जोड़ा समांतर, तो ये मान लो समांतर है, भुजा ए बी सी डी, तो ये दोनों रेल की पटरी की तरह काटेगी नहीं, तो इसको क्या लिखोगे, ए, इसका मतलब समांतर सी डी, ए भुजा ए बी समांतर है सी डी की, और ए सी, ए सी नोट यानी ए, ए सी और डी सी, ए सी और बी डी समांतर नहीं है दोस्तों। अब इनका मतलब तो ये हो गया। अब इतना याद रखना कि अब हमने नोटिस में इसका, इसका इसकी आमने सामने की भुजाएं क्यों ये दोस्तों समान होंगी, तो ये भुजा इसके बराबर है और ये भुजा इसके बराबर, तो भुजा ए बी बराबर सी डी और भुजा ए सी, ए सी ऐसे लिख दो, ये तो समांतर का हो गया बराबर, और ए बी बराबर सी डी और ए सी बराबर बी डी। ठीक है दोस्तों, अब इसमें कहानी क्या आती है, हमने क्या लिखा है कि जो भी चतुर्भुज हो उसकी अगर सभी भुजाएं समान होती है तो विकर्ण क्या, क्या करेगा, क्या करेंगे, विकर्ण समद्विभाजित करेंगे। अब मान लो ये यानी प्रत्येक कोण इसमें क्या पतंग आकार हो गया, पतंग किस, किस आकार का होता है, पतंग इस आकार का तो होता है ऐसा, ऐसा पतंग होता है, ये ए, ए बी सी डी पतंग आकार। अब मान लो इसकी ये तो ये भी बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर, ये भी बराबर, लेकिन इस, इस समांतर चतुर्भुज में क्या होता है, ये प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री में है। क्या लिखो, ये प्रत्येक, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री नहीं होता है, प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री नहीं होता है दोस्तों। अब क्या इसमें प्रत्येक कोण नब्बे डिग्री नहीं होता, हमने तो क्या क्या याद रखा है कि जो भी चतुर्भुज होता है उसकी अगर सभी भुजाएं बराबर हो तो विकर्ण के समद्विभाजित करेंगे। मान लो विकर्ण ए सी, बी सी और ए डी, यानी विकर्ण ए डी और कोमा बी सी समद्विभाजित विभाजित करते हैं। अब यहाँ पर क्या समद्विभाजित करेंगे, समद्विभाजित करेंगे तो इसका इसका परिमाप तो क्या हो गया, यानी परिमाप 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 बोल दे या परिधि बोल दो, यानी चारों भुजाओं की का योग, यानी फोर इंटू भुजा। अब क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल किसका, समचतुर्भुज का, एक बटा दो विकिरणों का विकिरणों का गुणनफल का गुणनफल फल। मान लो आपको या तो हिंदी में लिखा दिया, आपको वहां पर क्या क्या मिल सकता है, फोर ए और या विकिरण एक बटा दो D one into D two. अब क्या आपको क्या देगा, इस विकिरण की लंबाई मान लो डी है, यानी ये पूरी डी है तो ये आधा हो जाएगा। मान लो O A O plus O D बराबर ए डी, तो टू ए ओ बराबर ए डी, ये ऐसा होता है दोस्तों इसमें। तो ये आपको याद रखना होगा, समझ लेना कि ये आधा विकर्ण, ये समद्विभाजित का मतलब या समकोण पे काटते हैं, तब हम क्या एक भुजा निकाले दुगना कर देंगे, ऐसे इसको निकालेंगे, फिर हम दोनों विकर्ण निकालेंगे, उसके बाद में इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। फिर इकाई क्या लेंगे, वर्ग इकाई, वर्ग इकाई। अब ये समलंब चतुर्भुज होता है, समलंब चतुर्भुज, ये समलंब वाला, इसका क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल, क्षेत्रफल इसका होता है एक बटा दो। क्षेत्रफल क्या है, एक बटा दो समांतर भुजाओं का योग, यानी समांतर भुजाओं का योग गुणा समांतर भुजाओं का योग, समांतर भुजाओं का योग, यानी भुजा ए बी और बी डी का योग कर देंगे। फिर फिर क्या करेंगे, यहाँ से ये ऊंचाई निकालेंगे, ये एच, और ये ऊंचाई को गुणा कर देंगे, गुणा ऊंचाई। ये होता है समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल। अब इसका क्षेत्रफल कैसे ज्ञात करोगे, इसका क्षेत्रफल यानी आधार गुणा आधार गुणा ऊंचाई, ऊंचाई, आधार गुणा ऊंचाई। क्योंकि ये ये क्या होता है, एक प्रकार का आयत ही होता है, इसमें आमने सामने भुजा है, लेकिन आयत का क्षेत्रफल एक बटा दो आधार, आधार गुणा ऊंचाई, लेकिन ये पूरा है समचतुर्भुज का दुगना है तो इसका दुगना करें। हम इसका यह सूत्र भी भूल जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यहाँ से ऐसे निकाल के इस इसको जो हीरोइन के सूत्र से निकाल के इसका दुगना कर दीजिए, फिर फिर हम समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हमको याद आ जाएगा और निकाल भी लेंगे। तो इसका क्षेत्रफल किस हिसाब से निकालेंगे हम, यानी टू गुणा इसका निकालो एरिया त्रिभुज ए ओ, त्रिभुज ये ले लो B B O D, B O C, B C B O, ऐसे ले लो सी बी ओ का क्षेत्रफल, तो वो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल आ जाएगा दोस्तों। अब इसमें अंतर क्या समझ में आया, आपने ये पढ़ा तो अंतर क्या समझ में आया? एक, एक बात तो ये समझनी है हमको कि कोई भी चतुर्भुज हो, कोई ही भी चतुर्भुज हो, चतुर्भुज हो, यानी कोई भी चतुर्भुज हो, यदि, यदि सभी भुजाएं, भुजाएं बराबर है तो, यानी कोई भी चतुर्भुज है उसकी सभी भुजाएं बराबर है तो विकीर्ण, विकीर्ण समद्विभाजित, समद्विभाजित जित करते हैं, समद्विभाजित हैं समान, समान, समान में दो भागों में विभाजित करते हैं। मान लो यह दस फुट की है ए और बी, ये दस फुट की है, मान लो इसको समद्विभाजित किया यानी पाँच ये पाँच ये, ठीक है, इसका मतलब है समद्विभाजित। और जहाँ जहाँ प्रतिच्छेद करेंगे वहाँ तो एक लंब डलेगा, वो एक समकोण का निर्माण कर देगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि आप इस लाइन से ही इसका क्या करोगे दोस्तों, यानी तुलनात्मक अध्ययन कर लोगे, क्योंकि सम समचतुर्भुज में सभी भुजाएं समान होती है, यानी सम चतुर्भुज, चतुर्भुज, तो इसमें क्या सभी भुजाएं समान, सभी भुजाएं समान, समान, लेकिन 90 डिग्री, प्रत्येक कोण 90 डिग्री नहीं होता है, ये जान जाओगे तो आपको ये पता चल जाएगा हाफ इंटू विकर्णों का गुणनफल, विकर्णों का गुणनफल, गुणनफल ये, ये इसका क्या होता है, एरिया होता है। क्या होता है दोस्तों, एरिया। ये तो हो गया क्या, समचतुर्भुज। अब समलंब क्या है, समलंब है क्या, समलंब, इसमें क्या एक जोड़ा समांतर, एक जोड़ा समांतर और एक जोड़ा, एक जोड़ा असमांतर। तो इसका आपको सूत्र याद हो जाएगा वन अपॉन ए, समांतर भुजाओं का योग यानी ए प्लस बी इंटू ऊंचाई, ये हो गया। फिर बचेगा यानी समचतुर्भुज में समांतर, समांतर, समांतर क्या होता है, समांतर एक क्या होता है जिसकी आ, आ, ए, आयत होता है, एक प्रकार का आयत होता है, आयत, लेकिन वो आयत जैसा दिखता नहीं है, आयत जैसी विशेषता होता है, लेकिन एक कारण इसमें है, आयत में और समांतर चतुर्भुज में कोई अंतर नहीं है, वो उसमें क्या प्रत्येक कोण 90 डिग्री होता है, इसमें प्रत्येक कोण 90 डिग्री नहीं होते, जिस कारण यह समांतर चतुर्भुज बन जाता है। इसका, इसका क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल यानी आधार, आधार गुणा ऊंचाई, ऊंचाई, ये इसका क्षेत्रफल होता है। यह थी समलंब, समांतर और समचतुर्भुज में आपका तुलनात्मक अध्ययन दोस्तों। Thank you, all the best. आशा करता हूँ कि क्लास अच्छी लगी होगी और आपको समझ में भी आ रहा है। कमेंट करके बताएं कि आपको इसमें क्या दिक्कत आती है और किस प्रकार से आप कंफ्यूज होते हैं, क्योंकि जहाँ कंफ्यूज होंगे आपका, आपको वहाँ से कंफ्यूजन पहले से दोस्तों हटा दिया जाएगा। Thank you, all the best. आपको कभी भी किसी भी, भी, भी कि मान लो सबसे बड़ी भुजा पूछे, यह नोट लिख लेना दोस्तों, सबसे बड़ी भुजा, सबसे बड़ी भुजा, भुजा, सबसे बड़ी भुजा यानी विकीर्ण, विकीर्ण। ये ध्यान में रखना कि कोई भी भुजा होती है उसकी सबसे बड़ी भुजा पूछे तो आपको विकीर्ण ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना? विकीर्ण, विकीर्ण क्यों? क्योंकि मान लो ये है, मान लो ये आयत है, ये आयत है, मान लो इसके आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, पता है, ए बी सी डी। मान लो ए ए ए ए, ये बी ये बी, तो ये सबसे बड़ी भुजा ये तो होगी। तो मान लो बी सी की निकालोगे तो, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर का रूट, ये सबसे बड़ी भुजा आ जाएगी, है ना दोस्तों। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन देखना और समझना है। आपका जो भी क्वेश्चन हो क्षेत्रमिति से संबंधित, आप बेझिझक कमेंट करो और आपका आंसर जरूर मिलेगा। Thank you, all the best. मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ऐसे ही, ही जोश भरी क्लास में। Thank you, all the best.